ऑल फ्रेंड्स, मैं प्रयाग स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल Target Gurukul पर। आपको पता है कि भारतीय राज्य व्यवस्था की जो सीरीज़ है, आज हम उसका तीसरा पार्ट लेकर आए हैं आप लोगों के सामने। और ये जो सीरीज़ आप लोगों की चल रही है एंट्रेंस एग्ज़ाम 2022 के पॉइंट ऑफ व्यू से चल रही है। जितने भी एस्पिरेंट्स हैं B A, B C, B S C, B com, B L L B और एल एल बी के, हमारे साथ बने रहिएगा अंत तक। आपको हम पूरी प्रिपरेशन कराएंगे एंट्रेंस एग्ज़ाम 2022 के लिए, ठीक है। तो अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि इंपॉर्टेंट वीडियोस आप पा सके Target Gurukul पर और अपनी एंट्रेंस प्रिपरेशन के लिए जो सिलेक्शन है वो अपने मन चाहे यूनिवर्सिटी में ले सकें, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं आज की सीरीज़ में जो हम पार्ट लेकर आए हैं, ये आपका तीसरा पार्ट है और इसके क्वेश्चंस। पहला है कि वर्तमान में संपत्ति का अधिकार है एक प्रकार का। इसका राइट आंसर है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, विधिक अधिकार, ठीक है। अगला है कि किस अनुच्छेद के द्वारा किस अनुच्छेद के द्वारा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का मूल अधिकार शिक्षा का मूल अधिकार माना गया है। इसका राइट आंसर है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 21 ए के अनुसार, ठीक है। अगला है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रिट याचिका दायर की जा सकती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि हेबियस कॉर्पस बंदी प्रत्यक्षीकरण। अगला है कि मत देने का अधिकार होता है। इसका राइट आंसर है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, राजनीतिक अधिकार। अगला है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निदेशक तत्वों का उल्लेख किया गया है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 36 से 51 तक। अगला है कि संविधान में कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किसमें निहित है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नीति निदेशक तत्वों में। अगला क्वेश्चन है कि नीति निदेशक सिद्धांत हैं। इसका राइट आंसर है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी, वाद्य योग्य नहीं है। अगला है कि भारतीय नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता का उल्लेख किस अनुच्छेद में है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 44 में। अगला है कि भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गोवा में। अगला है कि राज्य की नीति निदेशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की आशा की जाती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चौदह वर्ष, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में मूल मूल कर्तव्यों का वर्णन किस अनुच्छेद में है। इसका राइट आंसर है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद इक्यावन का में। अगला है कि संविधान के मूल कर्तव्यों की प्रेरणा किस देश से ली गई है।
इसका राइट आंसर है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, पूर्व सोवियत संघ से। अगला है कि वर्तमान में संविधान में मूल कर्तव्यों की कुल संख्या है। इसका राइट आंसर है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी ग्यारह। अगला है कि वर्तमान में सॉरी भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति। अगला है भारतीय संघ की शक्ति किसमें निहित है? इसका राइट आंसर है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए संसद में। अगला है कि राष्ट्रपति निर्वाचक मंडल में शामिल, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल हैं, कौन शामिल होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य तथा राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। ठीक है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधी विवाद किसे निर्देशित किया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उच्चतम न्यायालय को। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, यानी कि एकल संक्रमणी मत, अप्रत्यक्ष मतदान और साम, समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली, यानी कि तीनों यहाँ पर अपनाई जाती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि भारतीय सेवाओं का सर्वोच्च सेनापति होता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति। अगला है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। इसका राइट आंसर है option number B doctor Rajendra Prasad. अगला है कि निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति थे। इसका राइट आंसर है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नीलम संजीव रेड्डी। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिलहाल आज की सीरीज़ में इतना ही। मिलते हैं एक नेक्स्ट पार्ट में आप लोगों के साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।